युगांडा में सभी लोग इंडियन ओरिजिन के सुधीर रूपरेलिया को लेजेंड बुलाते है युगांडा लांड अलाइंस के मताबिक सुधीर युगांडा के लाजेस्ट इंडिविजिल प्रॉपर्टी ओनर है और उनकी रूपरेलिया ग्रूप इस हुज 1956 में युगांडा के छोटे से टाउन में पैदा हुए सुधीर और उनकी फैमली को युगांडा से एक्मी क्लेंजिंग के नाम पर निकाला गळा उस समय युगांडा के सरकार का ये मानना था कि इंडियन्स युगांडा की एकॉनमी को खत्रे में डाल रहे थे सुधीर तब सुर्फ 16 साल के थे 1985 में सुधीर युगांडा वापिस लोटे और कई बिजनसेस में अपनी किस्मत आजमाई फिर उन्होंने अपनी foreign exchange business पर focus किया जिसने success की चोटी छुली और सारे competitors को हरा दिया आज रूपरेलिया की crane bank customer base के हिसाब से युगांडा की second largest commercial bank है सुधीर का सफर मुश्किलों को हरा कर कुछ कर दिखाने का एक perfect example है